इस वीडियो में हम बात करेंगे, जो आप ये रिमोट देख पा रहे हैं, MarQ एसी का रिमोट है, MarQ स्प्लिट airconditioner का। इसके अंदर जो भी अवेलेबल फंक्शंस हैं उसको आप कैसे ऑपरेट करेंगे, कस्टमर को कैसे डेमो देंगे, आपको उसके बारे में मैं बताता हूँ इस वीडियो में। सबसे पहले तो आपको बैक साइड में इसके बैटरीज लगानी है, इसको स्लाइड करके ओपन करके बैटरीज लगानी है। उसके बाद यूनिट को ऑन ऑफ करने के लिए ये वाला बटन दिया गया है, इसको एक बार दबाएंगे तो यूनिट ऑन हो जाएगा, टेम्परेचर डिस्प्ले पर शो होने लगेगा। दोबारा दबाएंगे तो यूनिट ऑफ हो जाएगा। तो ये ऑन ऑफ बटन है। ये वाले जो दो बटन है, ये डाउन बटन है, मीन्स कि इस वाले बटन से टेम्परेचर डाउन कर सकते हैं कस्टमर, मिनिमम टेम्परेचर तक कर सकते हैं, मतलब मैक्सिमम कूलिंग 16 डिग्री है प्लस में, और मैक्सिमम टेम्परेचर भी कर सकते हैं, मतलब जो इसकी मिनिमम कूलिंग है कस्टमर इस वाले बटन से अप कर सकते हैं, तो वो इसको 30-31 डिग्री टेम्परेचर तक ले जा सकते हैं। तो ये ऊपर एरो बना हुआ है टेम्परेचर इंक्रीज करने के लिए, नीचे की तरफ एरो बना हुआ है टेम्परेचर डिक्रीज करने के लिए। तो इन बटन से आप टेम्परेचर अप डाउन कर सकते हैं। ये वाला बटन है, इस पर मोड लिखा हुआ है, तो मोड वाले बटन से क्या होता है, आप इसको दबाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे कुछ आइकन्स रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं। तो सबसे पहला मोड है ऑटो मोड, तो इसमें ऑटोमेटिक चलता है सारी चीज, स्विंग भी ऑटोमेटिक चलती है, फैन की स्पीड भी ऑटोमेटिक रहेगी, टेम्परेचर भी ऑटोमेटिक रहेगा। उसके बाद दूसरा मोड है कूल मोड, इसमें आप टेम्परेचर भी एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग और फैन की स्पीड भी एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो इसमें आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद तीसरा मोड है ड्राई मोड, तो इसमें आप फैन का स्पीड देखेंगे, फैन का स्पीड भी ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं, मिनिमम पर रहेगा ये, और आप इसमें टेम्परेचर भी अप डाउन नहीं कर पा रहे हैं, ये भी आप, आपका ऑटोमेटिक रहता है। उसके बाद है आपका फैन मोड, तो फैन मोड में आप फैन वाले बटन से ऑपरेट करेंगे, फैन का स्पीड चेंज कर सकते हैं, बट इसमें आप और कुछ चेंज नहीं कर पाएंगे क्योंकि फैन मोड खाली इंडोर यूनिट के को चलाने के लिए होता है। मीन्स कि फैन मोड वाले बटन से मोड में खाली फैन चलेगा इंडोर का, आउटडोर ऑफ रहता है। उसके बाद है ये इको बटन है, इको बटन को आप अगर प्रेस करेंगे, सॉरी, उसके बाद एक और मोड है हीट मोड, तो ये सब मॉडल्स में नहीं होता, ये हीट पंप के जो हमारे airconditioner है उनके लिए ही होता है। तो इस हीट मोड के अंदर आप अपने अकॉर्डिंग टेम्परेचर एडजस्ट कर सकते हैं थर्टी, थर्टी वन डिग्री तक। उसके बाद है आप इसको ये वाला बटन देखेंगे, इको लिखा हुआ है। इको का मतलब होता है कि आपका जो टेम्परेचर है, जो, अ, इको वाला बटन बेसिकली एनर्जी सेविंग के लिए होता है कि आपने सपोज करो इको वाला बटन दबा दिया तो इको वाला बटन दबाने के बाद आपका टेम्परेचर जो होगा रिमोट का 24 डिग्री पर ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाता है। तो ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा टेम्परेचर 24 डिग्री सेल्सियस पर और फैन का स्पीड जो होगा मीडियम पर रहेगा। तो ये आपका एनर्जी सेविंग के लिए दिया गया है। उसके बाद है टाइमर। तो अभी एसी आपको ऑफ टाइमर लगाना है क्योंकि अभी एसी ऑन है, तो टाइमर बटन दबाएँगे तो आप इसको देख सकते हैं कि आप इस बटन को अप डाउन वाले बटन से इसका टाइमर चेंज कर सकते हैं। तो 0.5 मतलब आधे घंटे से 24 घंटे तक आप लगा सकते हैं, आधे आधे घंटे का गैप देकर। इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये ऑफ टाइमर इसके अंदर सेट हो जाएगा। उसके बाद अगर आप ऑन टाइमर लगाना, देखिए ऑफ टाइमर सेट हो गया। अगर ऑन टाइमर लगाना चाहते हैं तो एसी को रिमोट से ऑफ करेंगे, रिमोट को बटन से, और अब ये आप ये ऑन टाइमर लगाएँगे। तो एसी को ऑन करने के लिए रिमोट को ऑफ रखना पड़ेगा आपको, तभी ये ऑन टाइमर लगेगा। उसके बाद है आपका ये फैन वाला बटन। इस वाले बटन से आप फैन का स्पीड देख पा रहे हैं, मिनिमम है अभी। इस एक बार और दबाएँगे मीडियम हो जाएगा, एक बार और दबाएँगे मैक्सिमम हो जाएगा, एक बार और दबाएँगे ये ऑटो पे चला जाएगा। तो इस वाले बटन से आप फैन का स्पीड चेंज कर सकते हैं। स्लीप वाला बटन है, इसको दबाएँगे तो एक सिंबल आ जाएगा डिस्प्ले पर, देखेंगे इसको दबाने पर सिंबल आ रहा है, ये स्लीप मोड का सिंबल है। तो ये नाइट के टाइम कस्टमर ज्यादातर यूज करते हैं। अगर रात के टाइम कस्टमर 24 डिग्री पर एसी लगाकर सोते हैं तो उनको ठंड लग सकती है। अगर वो चाहते हैं सोने के बाद उन्हें ठंड ना लगे तो वो इस स्लीप मोड को दबा देंगे। तो इससे क्या होगा, जब भी वो स्लीप बटन को दबाएँगे उसके एक घंटे बाद जो डिस्प्ले का टेम्परेचर है वो एक डिग्री इंक्रीज हो जाएगा, 25 डिग्री हो जाएगा। फिर उसके एक घंटे और बाद ये 26 डिग्री हो जाएगा। मीन्स कि दो घंटे में दो डिग्री टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा और आपका एसी फिर कस्टमर का एसी तो 26 डिग्री पर चलेगा। तो जब इसको आपको हटाना है तो वापस से यही बटन दबाएँगे, इससे हट जाएगा। डिस्प्ले वाला बटन है, ये जो डिस्प्ले लिखा हुआ है इसको दबाएँगे तो यहाँ पर एक सिंबल ग्लो हो जाएगा। मीन्स कि इंडोर की जो डिस्प्ले है वो ऑन, ऑन अगर आपको रखनी है तो ये ऑन रखना है, अगर इसको दबा देंगे तो ऑफ हो जाएगी। तो इंडोर की डिस्प्ले पर जो भी टेम्परेचर वगैरह शो होता है वो शो होना बंद हो जाएगा अगर आप इसको ऑफ कर देंगे। ये स्विंग वाला बटन है, इसको दबाएँगे तो देख रहे हैं यहाँ पे स्विंग ऑन हो रही है, दबा दिया ऑफ हो गई। तो ये आपका लेफ्ट और राइट वाली जो स्विंग है उसको ऑन करने के लिए वाला बटन है। ये वाला बटन दबाएँगे, आपकी अप एंड डाउन वाली जो स्विंग फ्लैप है उसको ऑन करने के लिए ये वाला बटन दबाएँगे। यहाँ पर एरो भी बने हुए हैं, अप डाउन और लेफ्ट राइट। तो ये दोनों स्विंग के लिए, एक लेफ्ट राइट के लिए, एक अप डाउन के लिए। उसके बाद है टर्बो, इसको एक बार दबाएँगे तो इसमें टर्बो मोड ऑन हो जाता है। तो टर्बो मोड का बेसिकली फीचर क्या होता है, टर्बो मोड का फीचर होता है कि इसको एक बार दबा दिया आपने तो ये देखेंगे टर्बो मोड ऑन हो गया। मीन्स कि कस्टमर का जो अभी एसी है वो एक घंटे के लिए बहुत ज्यादा पावर मतलब मैक्सिमम कूलिंग पर चलेगा और अगर आपको इसको हटाना है तो आप वापस से टर्बो बटन दबा देंगे तो हट जाएगा। तो अगर इंस्टेंटली कस्टमर को कूलिंग चाहिए तो ये टर्बो बटन, टर्बो मोड दबा देंगे। तो ये फीचर्स हैं इसके अंदर। उसके बाद है लॉक बटन। आप लॉक वाले बटन को दबा के रखेंगे पाँच सेकंड, तो इससे क्या होगा, आपका रिमोट लॉक हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लॉक बन गया, अभी रिमोट काम नहीं करेगा, कुछ भी बटन दबाएँगे। ये बच्चों के लिए दिया गया है चाइल्ड लॉक, रिमोट लॉक हो जाता है। उसके बाद दोबारा से अगर इसको एग्जिट करना है तो दोबारा से पाँच सेकंड दबा के रखेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा। ये तो ये जो बटन है इसमें ए यू एच ये काम नहीं करता है। और हेल्थ वाला बटन दबाएँगे तो ये जब कस्टमर के यहाँ पर एजिड पर्सन वगैरह होते हैं उनके लिए ये यूज होता है। तो ये डेमो के फीचर्स थे इस MarQ के रिमोट में अवेलेबल।